करोना को लेकर एक बार फिर उत्तप्रदे सरकार ने 31 मार्च ताग इसकून बंद कर दी हैं तो इसको लेकर क्या गहे हैं चोकी लोग अभी तक इतना जागरूप नहीं हो पाएं करोना को लेकर और हालाद जो है लगातार खराब होने की आसंका है इसलिए पात्मित्ता के तोरप पर सरकार ने ये फैसला लिया है जो की ये चित है हाँ बीमारी महामारी को देखते हैं इस बात को लेकर लेकर लेकिन कहीं नगें बच्चों के अकेडमिक का भी प्रभाब इससे पड़ेगा तो उम्मीद ये करेंगे कि सरकार इसको जल्दी जल्दी कंट्रोल करने का काम करें अगर ये पिछली साल की तरह ऐसे पिछली साल आपने गेखा एक साल तक पूरा बंद रहाता है स्कूल हो गएरा तो कहीं इस तरीका इस बार भी ऐसे ही चलता रहा तब क्या करेंगे अगर एक साल और ऐसा किया जाएगा तो निश्य तरह बच्चों को उस हिसाब से जो है उनको एकेडमिक पड़ाई स्कूल के माद्यम से नहीं मिल पाईए पढ़ने वाले बच्चों ने जैसे तैसे अपना जो है साल इसको काटा है उन्होंने एनुर एक्जाम भी दिये हैं अगर एक साल और ऐसा किया जाएगा तो निश्य तरह बच्चों को भाद बड़ा लॉस होगा आप क्या चाहते हूं मैं यह चाहते हूं बैक्सीन आ चुकी है और गवर्मेंट जो है और लोग जो है उस बैक्सीन को लगवाएं और कहीना के गवर्मेंट से यह आसा भी रहे नहीं कि बहुत सारे वुद्हालों पर फर्क पढ़ा है हमारे ons भी क्रफ़ा ठाब हैं लगव और बच्चों को भी फर्क पढ़ा है परेट्स को भी फर्क पढ़ा है कहीं नहीं इस चीज को लेकर सभी लोग प्रभावित हुए है उत्तर परदेश सरकार ने जो आदेश करा है वो 24 मार्ज से 31 मार्ज तक करा है ठीक है लेकिन आपका विद्ध्याला आज खुला है आपने क्या वेलना करी है सरकार के आदेश की नहीं हम लोग जो कि यहाँ पर टेंथ और बोर्ड का जो है प्रैक्टिकल का सिजूल अलड़ है कि मासाब कोरोना संग्रमन को लेकर एक बार फिर उत्तर परदेश सरकार ने स्कूल 31 मार्ज तक बंद कर दिये तो क्या करेंगे आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में देखें सरकार ने जिस तरह से स्कूल एक दम बंद करने का आदेश किया है यह बिलकुल ठीक नहीं है क्योंकि हम लोगों इसमें परिखें करा रहे हैं कोरोना का प्रोटोकॉल की पूरी तरीके से हम लोगों अंत्यारी पहले सी कर रखी है सैनिटाजिंग की विवस्ता है हम लोगों के पास सोसल डिस्टिंस का पूरा पालंग कर रहे हैं यहीं स्कूल इसी तरह से सरकार बंद क तो आज के जो बच्चे रहें वेविलकुल आवारा हो जाएंगे अनात की तरह घूमेंगे और शिक्ष्ण पर रस्ता जो हमारी मैदानी बच्चे हैं सिक्ष्ण पर एक तरह चोपट है जाएगी कि हम उसे कंट्रॉल नहीं कर पाएंगे समस्या यहां पर आ रही है सरकार निय बात करूंगा कि हम लोगों को यह गाइड लाने बांदिया जाए हम लोग उस गाइड लान के तहद अपने बच्चों को पढ़ाएंगे करी कोरोना संक्रम नहीं आने बाला है इसमें क्योंकि हम लोग सभी प्रोटोगाल सोशल डिस्टेंस मास्क और सैनिटाइजिंग इसकूल को हर दूसरे दिन कराते हैं इसलिए हम लोग चाहते सरकार से कि ऐसी कोई समस्या पता ना करें जिससे हमारे बच्चे हमारे स्कूल विचारा परिसान हो जाएगा अभी बड़ी मुश्किल से टीचर्स का चूला जलाने के लिए हम लोग ने तरहीं आदा बेतन दिया है कि किसी को पूरा बेतन दिया है बड़ी मुश्किल से साल को काटा है सरकारे भी ऐसा कदम उठाती है तो हम लोग उसके बिरोद में खड हो रहे हैं इतने कंदेर हो रहे हैं कि गारी का क्राया बिजदी का बिल टीचर्स का बेतन सब देना पड़ रहा है लेकि अबाबक फीच महीं दे रहा है कि वो सीधे कहते हैं कि हमारे बच्चे स्कूल नहीं आए तब फीच किस बात की थे हम लोग एक कंगाली के मार्क पर ख हम लोग की भंगला तूटने लगी है हम लोग बहुत सिर्कत की घर से कुजा रहे हैं